नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS के इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम पढ़ने वाले हैं एक्सरसाइज 6.3, ठीक है। और इसमें आज हम देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। और इस क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के छह पार्ट दिए हुए हैं आपको, सिक्स पार्ट इस क्वेश्चन नंबर वन में है। और 6.3 जो एक्सरसाइज है, अगर आपने इससे पहले थ्योरम नंबर 6.3, 6.4 और 6.5 नहीं देखी तो आप पहले प्लीज उसको देख लीजिए, तभी आप इस एक्सरसाइज में आए। क्योंकि जो ये चैप्टर है ट्रायंगल, इस चैप्टर में जो भी एक्सरसाइज है वो थ्योरम पे बेस है। इसका मतलब जो थ्योरम है वो एक तरह के फॉर्मूले की तरह काम करते हैं क्वेश्चन में। तो अगर आप थ्योरम नहीं पढ़ोगे, आप डायरेक्ट क्वेश्चन पाओगे तो आपको कुछ भी शायद समझ में ना आए, ठीक है। तो इसलिए पहले आप Theorem 6.3, 6.4 और 6.5 जरूर देखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट शुरू करते हैं। लिखा हुआ है state which pair of triangle, ठीक है। नीचे पेयर दे रखे हैं, first part, second, third, fourth करके ऐसे, जैसे कि ये फर्स्ट पार्ट दिख रहा होगा आपको, पेयर, पेयर मतलब जोड़ा, यानी कि दो ट्रायंगल है, एक ये ए बी सी और दूसरा आपका पी क्यू आर। तो स्टेट मतलब बताइए विच पेयर ऑफ ट्रायंगल, कि कौन सा pair of triangle in below figure, figure मतलब नीचे दे रखे हैं, ठीक है, छह पार्ट है जैसे मैं बता रहा हूं आपको, आर सिमिलर के हमको बताना है कि नीचे जो दो पेयर दे रखे हैं ट्रायंगल के उनमें कौन सा सिमिलर है। और पूछ रहा है राइट द सिमिलैरिटी क्राइटेरियन, आपको सिमिलैरिटी क्राइटेरियन भी लिखना है। इसका मतलब जैसे कि मैंने 6.3 बताई थी आपको, क्या था सिमिलैरिटी क्राइटेरियन, ट्रिपल ए था, एंगल एंगल एंगल, या अगर डबल ए भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। 6.4 क्या था, ट्रिपल एस, साइड साइड और साइड। 6.5 क्या था, साइड एंगल साइड, यानी कि एस ए एस। तो वही बोल रहा है कि राइट द सिमिलैरिटी क्राइटेरियन, आपको सिमिलैरिटी क्राइटेरियन भी बताना है यूज्ड बाय यू, मतलब जिसको आप यूज करोगे कि भाई ये दो ट्रायंगल सिमिलर क्यों है, आपको रीजन बताना पड़ेगा। तो वही बोल रहा है कि सिमिलैरिटी का क्राइटेरिया भी लिखिए जिसको आप यूज कर रहे हैं फॉर आंसरिंग, ठीक है, अपने आंसर के लिए। आगे कह रहा है द क्वेश्चन, ठीक है, जो क्वेश्चन में आप यूज कर रहे हैं, and also write the pair of similar triangle in the symbolic form. और आपको जो दो ट्रायंगल सिमिलर होंगे, पेयर वाले ट्रायंगल, ठीक है, सिमिलर होंगे, उसको सिंबॉलिक फॉर्म में भी दिखाना है। सिंबॉलिक मतलब अगर दो ट्रायंगल सिमिलर हैं तो आपको सिंबल क्या यूज होता है, ये वाला, यानी कि आप इस सिंबल का यूज करके भी बताओ कि ये दो ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है, और सिमिलरिटी क्राइटेरियन भी बताओ जिसका आप यूज कर रहे हो। तो पेयर देखते हैं, सबसे पहला फर्स्ट पार्ट देखते हैं, इसमें क्या पेयर दे रहा है। देखिए एक ट्रायंगल है आपका ए बी सी, दूसरा आपका पी क्यू आर। देखिए आप ध्यान से देखिए इन दो ट्रायंगल में, ठीक है, इन ट्रायंगल एक का नाम है ए बी सी एंड दूसरा का नाम है आपका ट्रायंगल पी क्यू आर। जरा इन दो ट्रायंगल में जरा ध्यान से देखिए आप, कि एंगल ए किसके इक्वल है, एंगल पी के, ठीक है। एंगल ए इक्वल है किसके, एंगल पी के। क्यों है, देखो ईच ऑफ 60 डिग्री, तो यहाँ पे लिख दीजिए 60 डिग्री। एंगल बी देखिए, ए का पी, बी का क्यू और सी का आर, इसी तरह से लेना आपको, ध्यान रखना। आप पी क्यू आर ही लिखिए, आप क्यू पी आर ना लिखें, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हम कॉरस्पॉन्डिंग एंगल देख रहे हैं। आपको बताया था कि भाई दो ट्रायंगल कब सिमिलर होते हैं, या तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल क्या हो, इक्वल हो, या फिर उनके क्या होते हैं। ये देखिए आपको मैं कई बार बता चुका हूं ये चीज कि भाई दो ट्रायंगल सिमिलर कब होते हैं कि their corresponding angle are equal, या तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो, यानी कि angle A equal to angle D, angle B equal to angle E और angle C equal to angle F, ये होना चाहिए। या फिर क्या होना चाहिए, their corresponding side are in the same ratio, ठीक है, उनके कॉरस्पॉन्डिंग साइड सेम रेशो में होने चाहिए, यानी कि A B upon D equal to B C upon E F equal to A C upon D F, ये होना चाहिए। तब जाके हम देन दो ट्रायंगल को क्या बोलेंगे, सिमिलर बोलेंगे। और ये होता है सिंबॉलिक फॉर्म में दिखाना कि इस तरह से आप दो ट्रायंगल लिखेंगे और सिंबल के रूप में ऐसे लिख देंगे कि सिमिलर ट्रायंगल है। क्लियर है? तो देखिए अब देखिए आपको क्या करना है इसमें, आपने देखा पहला पार्ट, तो angle A equal to angle P, angle B किसके इक्वल है, देखिए एंगल, एंगल बी आपका इक्वल है एंगल क्यू के, क्यों, क्योंकि दोनों 80 डिग्री है। क्लियर? ऐसी एंगल सी जरा नजर देखिए किसको है, एंगल आर के इक्वल है, क्यों, क्योंकि दोनों कितने हैं, 40 डिग्री है। तो हम बोल सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल, ठीक है, इधर लिख देते हैं कि सो हम बोल सकते हैं कि triangle A B C similar है किसके, ट्रायंगल पी क्यू आर के। क्यों सिमिलर है, आपने ये तो लिख दिया कि भाई सिमिलर है, बता रहा था ना कि आप बताइए कि ये, ये सिमिलर है, और आपको सिमिलरिटी का क्राइटेरियन भी लिखना है जिसका आंसर में आप यूज कर रहे हो, ठीक है। तो ये सिंबॉलिक फॉर्म में तो लिख दिया हमने, लिखा था ना कि write the pair of similar triangle in the symbolic form लिख दिया। अब आपको बताना है कि क्या अप्लाई हो रहा है इसमें, भाई इसमें अप्लाई हो रहा है आपका सिमिलरिटी क्राइटेरियन, वो हो रहा आपका, यहाँ पे यहीं पे लिख देंगे बाय ट्रिपल ए, ध्यान रखना एंगल एंगल एंगल, क्लियर है, triple A similarity, similarity criterion, ठीक है, आप इस तरह से लिख सकते हैं इसको, ठीक है, सिमिलैरिटी क्राइटेरियन आप ऐसा इसको लिखिएगा और तब लिख सकते हैं so triangle A B C similar to triangle P Q R, इस तरह से आप लिख सकते हैं। क्लियर है, पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब आते हैं इसके सेकंड पार्ट में। सेकंड पार्ट भी लिखा हुआ देखिए, सारे पिक्चर मैंने आपकी जो टेंथ क्लास की एनसीईआरटी बुक से वहीं से ड्रॉ किए हुए हैं, ठीक है। तो मैंने पहले ही उसको ड्रॉ कर दिया है ताकि यहाँ पे टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है, तो आपको तुरंत समझाने में सहायता प्राप्त होगी, ठीक है। चलिए अब इन दो ट्रायंगल को देखिए, ध्यान रखना इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये नहीं हो सकती है। क्यों? क्योंकि ये छोटी साइड लग रही है मुझे और ये कै साइड लग रही है इसमें, बड़ी साइड। वैसे देखा जाए तो ये छोटा ट्रायंगल और ये बड़ा ट्रायंगल है, इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये लग रही है। क्यों? क्योंकि देखिए ये भी उस तरह की झुकी हुई है और ये भी उस तरह से ही झुकी हुई है, इसलिए आप इसके कॉरस्पॉन्डिंग इसको मत लेना, ध्यान रखना, ठीक है। हमको पता है इसमें साइड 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 लगने वाला है और देखते हैं साइड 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 लगने वाला है कि नहीं है। तो ए बी, ए बी के कॉरस्पॉन्डिंग लेते हैं क्यू आर को, ठीक है, यानी कि हम करते हैं ए बी अपॉन क्या करेंगे हम, क्यू आर करेंगे। किन ट्रायंगल में ले रहे हैं, ध्यान रखना, इन ट्रायंगल ए बी सी, ध्यान रखना आप लिख सकते हैं ऊपर कि हम किन दो ट्रायंगल में ले रहे हैं sir, in triangle A B C, इसका तो मैं ए बी सी ले रहा हूं एंड इसका लूंगा मैं ट्रायंगल क्या, क्यू आर पी, ध्यान रखना ए बी सी और इसका ले रहे हैं क्यू आर पी, क्योंकि जरा इसको आप इस तरह से मोड़ेंगे इसकी तरह तब जाके उसके सेट में आएगा। इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये नहीं है, इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये नहीं है और इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये नहीं है, आप ध्यान दीजिए, क्लियर। तो इसलिए मैं ए के कॉरस्पॉन्डिंग किसको लिया, क्यू को, बी के आर और सी को पी के लिया, क्लियर है, इसका ध्यान रखिएगा आप, क्लियर। तो ए बी के अपॉन में क्या लेंगे हम, क्यू आर, तो ए बी कितना आपका टू अपॉन फोर, कट करेंगे इसको तो कितना आ जाएगा आपका टू वन जा टू और टू टू जा फोर। अब ध्यान रखना ए बी हो गया आपका, पहले ए बी हो गया क्यू आर, अब लीजिए बी सी किसके, बी सी लीजिएगा आप किसके, इसके, ठीक है, पी आर के, यानी कि हम अब लेंगे बी सी अपॉन क्या, B C upon R P लेंगे, ठीक है, आर पी। तो बी सी कितना आपका 2.5 और आर पी कितना आपका, आर पी ये देखिए आपका 5, तो पॉइंट का नीचे जीरो बढ़ाएंगे यानी कि कितना हो गया नीचे 50, तो 25 वन जा और 22 जा 50, क्लियर है। तो इसके अपॉन ये ले लिया, इसके अपॉन ये ले लिया, अब बचा ये, इसके अपॉन इसको ले लो, यानी कि एसी के अपॉन में आप किसको लीजिए, एसी के अपॉन में लेंगे आप किसको, पी क्यू को, एसी के अपॉन में पी क्यू को लीजिए, ठीक है, पी क्यू। तो एसी कितना है थ्री और ये कितना है सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। इस तरह से देखिए आप जरा ध्यान से कि ये भी वही वन अपॉन टू, ये भी वन अपॉन टू और ये भी वन अपॉन टू। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे कि बाय, क्या लिखेंगे इसके लिए, ध्यान रखना बाय ट्रिपल एस, ध्यान रखना ट्रिपल एस सिमिलैरिटी, ठीक है, सिमिलैरिटी क्राइटेरियन, ठीक है, इससे हम क्या ले लेंगे, क्राइटेरियन से इसे हम ले लेंगे कि ये दोनों triangle, triangle A B C किसके सिमिलर है, पी क्यू आर नहीं लिखेंगे, ध्यान रखना आप, क्यू आर पी लिखेंगे, क्या लिखेंगे, क्यू आर पी के क्या है, सिमिलर है इस ट्रायंगल के, क्लियर है। तो ये आपने बता दिया। तो ये क्वेश्चन जो पूछ रहा है उसी के अकॉर्डिंग हम कर रहे हैं कि बताइए कि ये इनमें से कौन सा पेयर सिमिलर है, आप उसका क्राइटेरिया भी बताइए, उसको सिंबॉलिक फॉर्म यानी कि इस तरह से भी बताइए, ठीक है। तो ये हमने दो पार्ट कर लिए। चलिए अब आते हैं इसके हम कौन से पार्ट पे इसके आते हैं। देखिए अब हम थर्ड पार्ट पे आते हैं, ठीक है। इसका थर्ड पार्ट नोट किया हुआ है पहले मैंने, थर्ड पार्ट देखिए इसका थर्ड पार्ट है आपका <coughs> एल एम पी और दूसरा है डी ई एफ। इस तरह से इन दो ट्रायंगल में ध्यान रखना, हम ट्रायंगल कौन से ले रहे हैं, इन ट्रायंगल ले रहे हैं हम। देखिए L M P, L M P and दूसरा ट्रायंगल लेंगे हम कौन सा, डी ई एफ, मतलब जैसा है वैसे लेंगे, L M P D E F. इस तरह से देखिए, ध्यान से देखिएगा जरा कि सबसे पहले हम क्या लेंगे एल एम, क्योंकि साइड साइड का ये एंगल का तो कोई रिलेशन नहीं बन रहा, तो एल एम अपॉन के लेंगे हम डी ई ले लेंगे पहले, एल एम अपॉन डी ई, तो टू पॉइंट सेवन अपॉन क्या ले लेंगे फोर। अगर आप डिवाइड करेंगे इसको तो कर सकते हैं, जीरो बढ़ाया पॉइंट लगाया, फिर फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फिर फोर सेवन जा और फिर फोर फाइव जा, इस तरह से आप डिवाइड कीजिए इसको तो zero point six seven five आपका आ जाएगा। क्लियर है। चलिए अब आप दूसरा भी कीजिए, अभी खत्म नहीं हुआ। एम पी अपॉन आप ई एफ कीजिए, एम पी अपॉन क्या कीजिए आप लोग, ई एफ कीजिए, तो आप देखते हैं आप कितना आ रहा है, ठीक है, M P upon E F करके, तो ये हो गया आपका एम पी टू और ये हो गया आपका फाइव, तो डिवाइड करेंगे ज्यादा ज्यादा जीरो पॉइंट कितना आ जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी। क्लियर है। चलिए अगला अब लेते हैं हम लास्ट कौन सा, एल पी वाला ले लेते हैं, ठीक है। एल पी अपॉन में क्या जाएगा आपका डी एफ, अपॉन में आ जाएगा आपका डी एफ, ठीक है, एल पी अपॉन डी एफ। तो एल पी कितना आपका, देखिए एल पी आपका थ्री और डी एफ आपका सिक्स, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, या आप देखेंगे तो जीरो पॉइंट क्या आ रहा फाइव। जरा आप ध्यान से देखिए, नजर मारिए इन पे कि L M upon D not equal to आ रहा है किसके, M P upon E F के, ई एफ के, ठीक है, ई एफ के, और नॉट इक्वल टू आ रहा है किसके, L P upon D F, यानी कि तीनों आपस में क्या नहीं है, इक्वल नहीं है। तो जब इसका मतलब जब इक्वल नहीं है, इसका मतलब ये ट्रायंगल क्या नहीं है, सिमिलर नहीं है। तो हम लिख सकते हैं, सो हम लिख सकते हैं कि दीज जो Triangles है, ठीक है, दीज टू Triangles, ये जो दो ट्रायंगल हमको दिखाई दे रहे हैं आर नॉट सिमिलर, कि ये सिमिलर नहीं है, क्योंकि इसमें क्या अप्लाई नहीं हुआ, इसमें अप्लाई नहीं हुआ क्या, साइड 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 अप्लाई नहीं हुआ, क्योंकि एंगल का तो है ही नहीं, तो बचा साइड साइड, तो साइड साइड अप्लाई नहीं हुआ, क्योंकि बिल्कुल ही अलग अलग आ रहे हैं, कोई भी इक्वल नहीं है। तो इसका मतलब ये सिमिलर नहीं है, क्योंकि ये ट्रिपल एस को फॉलो नहीं कर रहा। लिख सकते हैं because this this is not follow triple S similarity criterion, तो ये सिमिलर आपके नहीं है। चलिए आते हैं आप कि कौन से पार्ट पे, फोर्थ पार्ट पे आते हैं। देखिए फोर्थ पार्ट पे जरा नजर मारिए, एम एन एल और पी क्यू आर। देखिए जरा ध्यान से देखना कि इसमें बना क्या क्या है। देखिए M in triangle एम एन एल, ध्यान है ना, एम एन एल। एंड दूसरा क्या लेंगे हम, पी क्यू आर लेंगे, नो गलत, क्योंकि इसका एम सत्तर है तो इसका कौन सा सेवेंटी है, इसका इसका क्यू सेवेंटी है, ध्यान रखिएगा इसका क्यू सेवेंटी है। तो हम ट्रायंगल क्या लिखेंगे, हम हम ट्रायंगल लिखेंगे क्यू पी आर लिखेंगे, ध्यान रखना क्यू पी आर। इसका लेंगे हम कौन सा, M N L, M N L, और इसका लेंगे क्यू पी आर। अब देखिए क्यू पी आर क्यों ले रहे हैं हम, क्यू आर पी क्यों नहीं ले रहे हैं? देखिए क्यू आर पी इसलिए नहीं ले रहे हैं क्योंकि सेवेंटी के बगल में दो साइड हैं, ऐसी सेवेंटी के बगल में दो साइड ये है, इसलिए हम क्यू आर पी नहीं लेंगे बल्कि क्या लेंगे, क्यू पी आर लेंगे। जरा ध्यान दीजिए, थोड़ा थोड़ा सा थोड़ा मतलब डिफरेंस होता है क्वेश्चन में, ठीक है, तो ध्यान देना आप थोड़ा। तो सेवेंटी के इक्वल तो ये है, साफ साफ हमको दिख रहा है कि एंगल एम किसके इक्वल है, ध्यान दीजिए एंगल क्यू के इक्वल है, क्योंकि दोनों कितने हैं सेवेंटी, मतलब एम किसके इक्वल है, क्यू के, इसलिए एम एन एल और क्यू पी आर ही लेना। अब ध्यान दीजिए, अब एम एन, अब दूसरी साइड कौन सी है आपके एम एन, तो एम एन के अकॉर्डिंग कौन है, आपने एम एन लिया तो इधर के लिया आपने क्यू पी लिया, तो एम एन के अपॉन में कौन आएगा, क्यू पी। एम एन कितना है टू पॉइंट फाइव और अपॉन में कितना आ जाएगा आपका फाइव आ जाएगा, यानी कि अगर इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करके आ जाएगा ये जीरो पॉइंट, ठीक है, फाइव फाइव जा ट्वेंटी, इतना आ जाएगा, क्लियर है, जीरो पॉइंट फाइव। अब दूसरा देखिए आप, दूसरा क्या है आपका भाई एम एन एल ये लिया था, अब आपकी साइड कौन सी बची, अब आपकी साइड बच गई एम एल, एम एल और अपॉन में क्या आ जाएगा आपका, ये वाली साइड आ जाएगी, कौन सी, क्यू आर आ जाएगी, अपॉन में आ जाएगी क्यू आर। तो आप देखिए क्यू आर तो ये कितना है फाइव और ये आपका है टेन, तो आप डिवाइड करेंगे तो वन अपॉन टू यानी कि कितना आ जाएगा आपका ये जीरो पॉइंट कितना आ रहा, ये आ रहा आपका जीरो पॉइंट फाइव आ रहा है, ठीक है, कितना आ रहा है जीरो पॉइंट फाइव ये आपका आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से देखिए आपका ये दो ट्रायंगल क्या हो जाएंगे भाई, ये भी जीरो पॉइंट फाइव आ गया, ये भी क्या आ गया जीरो पॉइंट फाइव। तो हम बोलेंगे इसमें क्या अप्लाई हो रहा है, by S A S similarity criterion, ठीक है, सिमिलैरिटी क्राइटेरियन से, क्राइटेरियन से ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे, ट्रायंगल एम एन एल क्या हो जाएगा, सिमिलर हो जाएगा किसके, क्यू पी आर के, क्या हो जाएगा, सिमिलर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये इक्वल आ गए। अगर ये इक्वल नहीं आते तो ये क्या सिमिलर नहीं हो पाते, ठीक है, इसलिए यहाँ पे तो फिलहाल सिमिलर आ गए। अगर मान लो कुछ ये अगर मतलब गलत आ जाता तो ये सिमिलर नहीं कहलाएगा, क्लियर है। चलिए ये आपको मैंने बता दिया इस तरह से कौन सा फोर्थ पार्ट था, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम इसके कौन से पार्ट पे, फिफ्थ पार्ट पे अब आते हैं इसके, ठीक है। फिफ्थ पार्ट देखिए जरा ध्यान से, फिफ्थ पार्ट लिया मैंने ये कि ये दो ट्रायंगल है, ध्यान देना इस ट्रायंगल में ये वाला इसके इक्वल है, ठीक है, ये वाला इसके इक्वल है। अब इसके जो इंक्लूडिंग साइड है वो ये और ये है, तो इसकी इंक्लूडिंग साइड कौन कौन से होंगे, ये और ये होंगे। तो हम किन दो ट्रायंगल में लेंगे, in triangle A B C and दूसरा ट्रायंगल कौन सा आपका, दूसरा लेंगे, ध्यान रखना आप एफ से लेंगे, एफ और फिर क्या लेंगे डी ई, ध्यान रखना एफ डी ई, इस तरह से आप लेंगे। कौन सा, ए बी सी के कॉरस्पॉन्डिंग कौन सा है, एफ डी ई आप लेंगे। क्लियर है, यानी कि ये और ये इक्वल है, यानी कि एंगल ए किसके इक्वल है, एंगल एफ के इक्वल है। कितना डिग्री आ गया, 80 डिग्री आ गया। अब ध्यान रखना आपने ए बी लिया उसके अकॉर्डिंग, ठीक है, ए बी, तो ए बी के अपॉन में क्या आ जाएगा, एफ डी आ जाएगा, एफ डी, तो अपॉन में ले लो एफ डी, तो ए बी, ए बी कितना आपका 2.5 और एफ डी आ गया आप कितना 5 आ गया, तो आप देखेंगे तो कितना आ जाएगा 0.5 आ जाएगा, ठीक है, कितना आ जाएगा 0.5। अब आ जाओ, आपने ए बी ले लिया, अब इसकी इंक्लूडिंग साइड कौन है, ए सी है इधर, इसकी इंक्लूडिंग साइड कौन है, ई एफ है। भाई इस एंगल के ये इंक्लूडिंग साइड दो है, इस एंगल के इंक्लूडिंग साइड ये दो है, तो ये और ये तो ले लिया हमने, बचा ये और ये वाला लेंगे, यानी कि ए सी अपॉन क्या ले लेंगे हम, ए सी अपॉन ले लेंगे क्या, ई एफ ले लेंगे, ठीक है, ई एफ हम ले लेंगे। तो ए सी तो मालूम नहीं है और ई एफ, ई एफ कितना है, 6 है। अब इसको मैं आगे कुछ कर ही नहीं पाऊंगा क्योंकि ए सी मेरे पास है ही नहीं, तो हमको यहां पर भी दिख रहा है कि ए बी अपॉन जो आपका एफ डी या डी एफ जो भी आप बोलना चाहो, अगर ए बी बोला तो इसको आप डी एफ बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, डी एफ अगर आप बोले तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, ठीक है, डी एफ। तो A B upon D F not equal to A C upon E F, ठीक है, ए सी अपॉन ई एफ के इक्वल नहीं है। क्यों नहीं है, कारण क्या है, बिकॉज हमको ए सी पता नहीं है। हम लिख सकते हैं कि बिकॉज, बिकॉज क्या, A C is not given, A C is not given. तो ए सी जब नॉट गिवन है तो हम बोल सकते हैं कि दीज टू Triangles, कि जो ये दो Triangles है आपके पास, these two triangles are not similar, are not similar, क्योंकि इस पे कौन सा क्राइटेरिया लगाया जाए ये पता नहीं चल रहा है। एंगल तो आ गया लेकिन साइड का कुछ भी मालूम नहीं है, तो ये सिमिलर नहीं है। चलिए आते हैं इसके लास्ट 6 पार्ट पे। देखिए जरा 6 पार्ट पे जरा ध्यान दीजिए भाई, एंगल ए, एंगल ये 70 है, इसमें 70 का पता नहीं है, ये 80 है और ये 80 पता है, यानी कि ई का तो हमको मालूम पता चल गया कि भाई इन ट्रायंगल कौन सा लेंगे, ध्यान रखना, triangle D E F, D E F and triangle दूसरा कौन सा लेंगे, पी क्यू आर में, पी क्यू आर में ले लेंगे। ध्यान रखना कि ये 70 या 80 है, इसके बारे में मालूम नहीं है हमको, यहाँ भी इसके बारे में हमको मालूम नहीं है। यहाँ पे एंगल एफ कितना आ जाएगा, ध्यान रखना, अगर आप इसमें एंगल एफ निकालना चाहें इस ट्रायंगल में, ठीक है, इन ट्रायंगल इसमें लेंगे एंगल एफ, एंगल एफ कितना आएगा, पूरा कितना होता है आपका 180 होता है, पूरा कितना होता है 180। 180 में से किसको माइनस कीजिएगा आप, 70 और 80 को माइनस कर दो, क्योंकि भाई आपको पता है सम ऑफ कितना होता है 180, तो 180 में से इन दोनों को माइनस कर दो, आपका एफ आ जाएगा। तो एंगल एफ आ गया आपका 180 माइनस 150, तो ये आ गया आपका 30 डिग्री। कितना आ गया 30 डिग्री। ऐसे इस वाले में ले लो, किसमें, ट्रायंगल पी क्यू आर में, ठीक है, एंड इसमें आप एंगल पी करेंगे तो एंगल पी कितना आएगा आपका 180 माइनस कीजिएगा कितना 80 प्लस 30, इन दोनों को माइनस कर दो, ठीक है, तो 180 में से माइनस करेंगे 80 प्लस 30 110, यानी कि कितना आ गया 70 डिग्री। अब ध्यान दो इन दो ट्रायंगल में हमको क्या दिख रहा है, ये आपका आ गया कितना 70 डिग्री और ये आ गया आपका कितना 30 डिग्री आ गया। क्लियर है, ये देखिए। चलिए अब देखिए एंगल डी किसके इक्वल है, एंगल पी के इक्वल है, यानी कि दोनों कितना आ गया 70 डिग्री। एंगल ई किसके इक्वल है, एंगल ई इक्वल है किसके, एंगल क्यू के, यानी कि 80 डिग्री आ गया। एंगल एफ किसके इक्वल आ गया, देखिए एंगल आर के इक्वल आ गया, ठीक है, यानी कि 30 डिग्री। तो हम बोल सकते हैं कौन सा सिमिलरिटी बाई कौन सा लगाएंगे, ट्रिपल ए सिमिलैरिटी क्राइटेरियन, ठीक है, सिमिलैरिटी क्राइटेरियन से हम बोल सकते हैं कि ट्रायंगल जो डी ई एफ है वो किसके सिमिलर आ गया, ट्रायंगल पी क्यू आर के सिमिलर आ गया। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर जो वन था 6.3 एक्सरसाइज का छह के छह पार्ट सॉल्व कर लिए और बड़े ही आसानी से किए। और हमने इसमें क्या ध्यान रखना था, मेन सिमिलैरिटी क्राइटेरियन, यानी कि ट्रायंगल को हम सिमिलर कब बोलेंगे, यही इसका मेन मोटो था, ठीक है। तो आपने ये क्वेश्चन बढ़िया करके देखा होगा। अगर आपको कोई दिक्कत हो तो आप पूरे वीडियो को शुरू से आप देख सकते हैं एक एक पॉइंट, और कॉपी पेन लेके आप जरूर बैठे। और आपको कैसे लग रहा है हमारी वीडियो, इसके लिए आप हमें जरूर जो है कमेंट बॉक्स में हमको अपनी राय देते रहे, अपनी ओपिनियन बताते रहें, ताकि हम भी उसमें कुछ सुधार कर सकें। Thank you so much for watching this video.